Hare krishna, जय श्रील प्रभुपाद। आज अर्जुन अपने सगे संबंधियों को मारने के लिए तैयार नहीं है। वे श्री कृष्ण को कारण बताते ही जा रहे हैं। वे ऐसा इसलिए कर रहे हैं कि शायद किसी एक कारण को सही मानकर श्री कृष्ण ये युद्ध ना होने दें। अर्जुन कौरवों को मारकर पाप कर्मों में प्रवृत्त नहीं होना चाहते। आज वो एक और नए कारण को श्री कृष्ण के आगे बताने जा रहे हैं। तो चलिए सुनते हैं कि आज अर्जुन जी श्री कृष्ण को आगे कौन सा कारण बताने जा रहे हैं। आज हम सैंतीसवां और अठतीसवां श्लोका एक साथ करेंगे। सैंतीसवां श्लोका, यद्यप्येते न पश्यन्ति लोभपहत चेतसः कुलक्षय कृतं दोषं मित्रदोहे च पातकम्। अठतीसवां श्लोका, कथं न ज्ञेयं स्माभिः पापादस्मान् निवर्तितुं कुलक्षय कृतदोषं प्रपश्यद्धि जनार्दन। अर्थात हे जनार्दन, यद्यपि लोभ से अभिभूत चित्त वाले ये लोग अपने परिवार को मारने या मित्रों से द्रोह करने में कोई दोष नहीं देखते, किंतु हम लोग जो परिवार के विनष्ट करने में अपराध देख सकते हैं, ऐसे पाप कर्मों में क्यों प्रवृत्त हो? अब अनुवाद के अनुसार क्षत्रिय से ये आशा नहीं की जाती कि वे अपने विपक्षी दल द्वारा युद्ध करने का या जुआ खेलने का आमंत्रण दिए जाने पर मना करे। इसलिए अर्जुन भी इस युद्ध के आमंत्रण को मना नहीं कर सकते थे, क्योंकि दुर्योधन ने उनको खुद ललकारा था। इस प्रसंग में अर्जुन ने विचार किया कि हो सकता है कि कौरवों को इस युद्ध के परिणामों का पता ही न हो, लेकिन अर्जुन को युद्ध के दुष्परिणाम साफ दिखाई दे रहे थे, इसलिए वे इस युद्ध की ललकार को स्वीकार नहीं कर पा रहे थे। युद्ध में अनेकों सैनिक और अनेक योद्धा बिना किसी कारण मर जाएंगे, इसलिए अर्जुन उन्हें बचाना चाहते थे। आज का सुविचार, यदि हमारे कर्मों से किसी का भला होता हो या उसका परिणाम अच्छा हो तो वो ज़रूर करना चाहिए, और जिस कर्म से किसी के मन को ठेस पहुंचती हो या कोई दुष्परिणाम निकलता हो, उस कर्म को त्याग देना ही उचित है। इसलिए सोच समझकर ही अपने कर्मों को कीजिए और अपने हर कर्म को श्री कृष्ण को समर्पित कर दीजिए, जिससे वह कर्म कृष्ण भावना भावित कर्म बन जाएगा। और हर समय जपते रहिए, Hare krishna Hare krishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, और हमेशा खुश रहिए। इसी के साथ भगवद गीता यथारूप का सैंतीसवां और अठतीसवां श्लोक पूरा हुआ। इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करते रहिए और हमेशा खुश रहिए। Hare krishna, जय श्रील प्रभुपाद।